बहुत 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 धन्यवाद मैडम मैं इस नो कॉन्फिडेंस मोशन के पक्ष में मैं हाउस आउडर में नहीं है मैं इस सब आउडर में आप बोलते जाओ मैं का बोलू मैडम मैं इस नो कॉन्फिडेंस मोशन के पक्ष में बोलने के लिए खड़ा हूँ मैं अपने टीडीवी बेले मित्रों से संबेदना रखता हूँ मैं उनसे कहना चाता हूँ कि ये पहला बादा नहीं है जो मोदी जी मुक्रे हैं ये स्वामी नातन का बादा करके भी मुक्रे हैं ये दो करोड नौकरियां देने का बादा करके भी मुक्रे हैं ये मुकरने के माहिर हैं इसलिए मैं आपसे संबेदना रखता हूँ आपके प जो जितने भी बीजेपी के जो बीजेपी के जितने भी मेरे मित्रों ने आज स्पीच दी लगबग सभी में उन्होंने कहा हम सभी राज्यों को लोगतांत्रिक तरीके से सरकारें चलाने के लिए अधिकार देते हैं क्या दिल्ली को आप देश का हिस्सा नी मानते दिल्ली में आप क्या कर रहे हैं दिल्ली में चुने हुए मुख्यमंत्री दिल्ली का चुना हुआ मुख्यमंत्री नौ दिन तक LG के वेटिंग रूम में उसके घर में उसको मिलने के लिए वेट कर रहा है नौ मिनिट नहीं मिले उसको मिलने के लिए क्या ये लोगतंत्र है चार राज्यों के मुख्य मंत्रिय आए, उनसे भी LG नहीं मिले मैडम स्पीकर, जिस घर में LG रहते हैं, उस घर में अंग्रेजों के जमाने में वायस राय रहते थे शायद वायस राय की आत्मा LG में भूस गई है क्या लाज साब के डंडे से दिल्ली चलाओगे क्या ये लोक्तंतर है, कि ये फैडरल स्टक्चर के लिए बहुत बड़ा खत्रा है ये गोवा में भी ऐसे करते हैं, ये और नाचल परदेश में भी ऐसे करते हैं मैडम, मैं आगे कहना चाहता हूं, परदान मंत्री जी, जब किसी स्टेट में जाते हैं तो स्टेट की जो ट्रदीशनल उसकी ड्रेस होती है वो उनको पहनाई जाती है दुख से कहना पढ़ रहा है कि पिछले दुनों परदान मंत्री जी पंजाब के दोरे पर गए उनको पगडी पहनाई गई 90% कुरबानिया पंजाब देश को याद कराने के लिए पंजाबियों इससे पता चलता है कि मैंनो टीज़ी कितनी कदर है प्रधान मंत्री के दिल में मैडम मैं यह कहना चाहता हूँ आज आज दिभेट इस बात पर चल रही है बेरुस्गारी पे को डूबेट ही नीचल रही आज डिजिटल इंडिया पर तो बात ही नहीं कर रहा है आज डिवे मुसलिम पे कोई भी टीवी लगा लो हिंदू मुसलिम ये देश में जो ये विभाजन की जो राजनीती है ये बहुत ही खतरनाक है ये बहुत ही देश को बाटने वाली बात है मैडम पेट्रोल और डीजल के भाव कहां चले गए क्या बोलके आई थी सरकार बहुत हुई महंग प्रापती है बड़ी बड़ी प्रापतिया गिना रहते मैडम आफिर में मैं एक छोटी सी कविता बोलकर बैश जाओंगा किरप्या घंटी मत बजाना फिर डिस्टर्ब हो जाता है मैडम प्लीज छोटी सी कविता है कि बाद चली थी भारत को डीजिटल इंडिया बनाने से बाद चली थी भारत को डीजिटल इंडिया बनाने से बाद चली थी एक के बदले दस सर काड़ कर लाने से बाद चली थी बुलिट ट्रेन चलाने से बाद चली थी 56 इंच का सीना दिखाने से बाद चली थी ना खाने से ना खिलाने से कहां गई वो 100 दिन में काले धन की बात पिशले चार साल से देश की जनता सुन रही है, सिर्फ रेडियो पर मन की बात चौकीदार देख रहा है, चौकीदार देख रहा है और लोग बैंकों को चूना लगा कर बगोडे हो रहे हैं और लाखों पड़े लिखे नौजवानों के सपने आँखों के सामने पकोडे हो रहे हैं अब तो साहब के ओफिस से मेन्यू बन कर आता है कि हमने क्या पहनना है और हम क्या खाने वाले हैं मोदी जी अगले 6-7 महिने में आप जाने वाले हैं कि पर जाते जाते ही बता दीजिए अच्छे दिन काव आने वाले हैं बहुत बहुत शुक्री है